गुजरे जमाने की सान जावा बाइक अब फिर से नए अवतार में सोरूम आपके सहर सागर में भी उपलब्ध तो आज ही लेजिए नए जावा बाइक पता जावा सोरूम बरसा इंडेस्ट्रीट के बाजू में भगवान गंज सागर प्रदेश में कोरोना की तीसरी लहर की आहट से हलकंप मचा है वहीं प्रदेश के सागर में भी अब लगातार कोरोना पॉजिटिव मरीजों के आंकलों में इजाफा हू रहा है जिले में लगातार दिन वदिन कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है आलम यह है कि कोरोना की तीसरी लहर अब यूबाओं पर अटेक कर रही है वीते 48 गंटे में दो यूबाओं की मौत से प्रसासन में हलकंप मचा है इसके अलावा बीते दिन देवरी छेत्र का दो वरसी मासूम बालक भी कोरोना की चपेट में आने से प्रसासन सकते में है बीते दिन जहां रहली निवासी 22 वरसी कोरोना पॉजिटिव यूबती की मौत हो गई थी वहीं सागर के संत कवीर वाड निवासी 22 वरसी कोरोना पॉजिटिव यूबक की मौत से प्रदेश की सरकार से लेकर जिला प्रसासन में हलकंप मचा है बता दें कि बीते दिन 136 लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई थी इनमें देवरी निवासी दो वरसी मासूम बालक भी सामिल हैं इसके अलावा सहरी छेतर में सबसे ज्यादा मकरोनिया छेतर के 24 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं साथ ही कोरोना का होट स्पोर्ट बन चुके BMC केंपस में भी 19 लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है जबकि UTD में 3 से अधिक और केंट छेतर में करीब 13 संक्रमित पाए गए हैं फिलाल सागर में कोरोना लगातार अपने तेजी से पैर पसार रहा है साफधान रहें सतरक रहें कोरोना की लक्षन दिखाई देने पर नजदी की स्वास्त केंदर में संपर्क करें और अगर आपने अभी तक बैक्सीन का टीका नहीं लगवाया है तो आज ही बैक्सीन लगवाएं साथी सड़कों पर निकलने से पहले फेस मास्क का उपयोग अवस्च करें क्योंकि अब यही उपाए आपकी जीवन में आने वाले खत्रे को बचा सकता है सागर से आदर सुदुबे के साथ वसीम कुरैसी सागर एक्सप्रेश निउस झाले एक्से प्रूपस्प्रेश टूओए जाएं